Yes, welcome back to our channel Excel English Zone. एक बार पुनः स्वागत है आप सभी व्यूअर्स का आपके अपने चैनल एक्सेल English Zone पर। चलिए तो विद्यार्थियों, आज जान लेते हैं टॉप 50 क्वेश्चन जो कि मॉडल प्रैक्टिस पेपर से मैंने लिया है और बहुत ही शानदार यस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके इंटरमीडिएट ट्वेल्थ क्लास के एग्जामिनेशन के लिए ज़रूर देखें। अगर ये नहीं देखा तो फिर कुछ नहीं देखा। बिल्कुल आसानी के साथ हम लोग इसको देखने वाले हैं कि किस तरीके से सॉल्व करने का यस मज़ा हम लोग लेंगे इसमें। तो सॉल्व होना चाहिए बिल्कुल मज़े से, बहुत ही आसानी के साथ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पहला क्वेश्चन आपके सामने है। पहला क्वेश्चन आपके सामने मैं यहाँ पे रख रहा हूँ। पहला question, yes objective top 50 question आज हम लोग करने वाले हैं। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है who gave you permission to enter, और यहाँ पर, यहाँ पर आप पढ़ पा रहे होंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है कि पैसिव वॉइस इसका चुनना है। क्या चुन लेना है भाई आपको? पैसिव चुनना है इसका। यस, यानी कि एक्टिव दिया हुआ है। तो देखिए हूँ, हूँ किस में बदल जाता है जी? डब्ल्यू एच ओ हूँ, हूँ बदलता है बाय होम में। हूँ किस में बदलता है? बाय होम में बदलता है। अब उसके बाद में हमको देख लेना है कि यहाँ पर गेव, गेव वर्ब टू दिया हुआ है, यानी कि ये कौन सा टेंस है? यानी पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। तो पास्ट इंडेफिनिट में आपको पता है कि वाज लगता है या फिर वर लगता है, वाज या वर लगता है। तो आप ऑप्शन में भी यहाँ से आसानी के साथ छाट सकते हैं कि भाई यू के साथ क्या लगता है, यू के साथ वर लगता है। तो ऑप्शन में देखिए तो you were किस में है, तो इसी में है। तो ऑप्शन नंबर सी आसानी के साथ आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक का क्या हो जाएगा, C is the right answer. चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने यहाँ पर है। तो क्वेश्चन नंबर टू में देखिए क्या कहा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर टू को आप लोग ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे तो लिखा हुआ है he has been deceived by his own friends, यानी कि ये आपको पैसिव में दिया हुआ है, इसका एक्टिव चुनना है। क्या चुनना है? यहाँ पे लिखा हुआ है चूज बेस्ट एक्टिव वॉइस। तो एक्टिव वॉइस यानी कि एक्टिव से पैसिव करिए या पैसिव से एक्टिव करिए, उल्टा करने पर लास्ट वाला शुरू में आ जाता है, शुरू वाला लास्ट में चला जाता है। एक तरीका है अपना। अब जैसे हिज ओन फ्रेंड यहाँ पर दिया हुआ है तो हिज ओन फ्रेंड शुरू में आ जाएगा। देखिए फ्रेंड सिंगुलर में है तो ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन में एक चीज़ आपको दिखाई दे रहा होगा कि his own friend, his own friend देखिए तो किस में, यहाँ पर, यहाँ पर हिज फ्रेंड्स है, प्लूरल है, यहाँ पे फ्रेंड्स है और यहाँ भी फ्रेंड्स है। तो तीन ठो ऑप्शन ऐसा है जो आसानी के साथ कट जा रहा है और आंसर यहाँ पर क्या आ जा रहा है, सी नंबर, यानी कि दो का सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री के तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री के तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री को यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, थ्री में यहाँ पर क्या कह रहा है, थ्री में कह रहा है they dash their new car two weeks ago. अब देखिए जी, एगो का प्रयोग जब भी होता है, यहाँ पे अगो का प्रयोग यानी कि कौन सा टेंस होता है, पास्ट इनडेफिनिट होता है। क्या होता है जी, पास्ट इनडेफिनिट टेंस होता है। तो पास्ट इनडेफिनिट टेंस होता है। तो पास्ट इनडेफिनिट में क्या लगता है, वर्ब टू।
ये वर्ब टू लगता है जब अफर्मेटिव सेंटेंस रहता है। तो यहाँ पे वर्ब टू आसानी के साथ, क्योंकि ये निगेटिव नहीं है, अगर निगेटिव रहता तो डिड आता और नॉट भी आता और उसके साथ वर्ब वन आता, लेकिन ये अफर्मेटिव है तो वर्ब टू हमको चूज कर लेना है। तो देखिए ऑप्शन ए में भी वर्ब टू यहाँ पर नहीं है, ऑप्शन बी में भी नहीं है, तो हम आगे बढ़ते हैं सी पर। सी पर देखिए बाई है, वर्ब वन है, तो यहाँ पे बॉट, तो क्या हो जाएगा थ्री का, यस थ्री का डी हो जाएगा, थ्री का D is the right answer. चलिए आगे आप तो क्वेश्चन नंबर फोर हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है what dash you doing when I met you, यानी कि व्हेन I met you यानी कि जब मैंने आपसे मिला था। तो इसका क्या हो जाएगा, यहाँ पे वर्ब फोर दिया हुआ है तो what you, you के साथ क्या लगेगा, यू के साथ तो वाज नहीं लगता है तो ये भी कट जाएगा, और डिड के साथ वर्ब वन लगता है तो यहाँ पे वर्ब फोर दिया हुआ है ये भी कट जाएगा, और what are you doing नहीं होगा क्योंकि ये पास्ट में दिया है तो इसके साथ हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि what were you, यानी कि फोर का A is the right answer. आगे बढ़ते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन में। फाइव नंबर क्वेश्चन में कॉम्बिनेशन है। कॉम्बिनेशन का मतलब होता है कि दो या दो से अधिक आपको सेंटेंस दिया रहेगा, इसको एक सेंटेंस बना देना है, वो भी अर्थ नहीं बदलना चाहिए। दिया हुआ हेल्थ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे देख पा रहे होंगे हेल्थ यानी कि बहुत महत्वपूर्ण है, it must not be neglected यानी कि इसको नज़रअंदाज नहीं किया जाना चाहिए। तो यहाँ पे दिए हुए health is very important to be neglected, तो ये भी नहीं होगा। यस आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे दिए हुए health is too important to be neglected, तो इसका राइट आंसर यही बी नंबर राइट हो जाएगा। फाइव का B is the right answer हो जाएगा। करते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन में। नंबर सिक्स यहाँ पे देख पा रहे होंगे dash you lend me your book, yes तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, विल हो जाएगा इसका राइट आंसर, विल हो जाएगा right answer. Yes option number यानी कि सिक्स का option number B is the right answer. चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के क्रम में सेवन का देखिए, I dash a letter to her yesterday. अब यस्टरडे रहेगा, यस एगो रहेगा तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस होता है, तो वर्ब टू का प्रयोग हम लोग आसानी के साथ हम लोग क्या करते हैं भाई, वर्ब टू का प्रयोग करते हैं। तो देखिए वर्ब टू कौन है, वर्ब टू इसमें ऑप्शन में कौन सा है, यस ये है, I wrote a letter to her yesterday. तो सेवन का क्या हो जाएगा, सेवन का आंसर हो जाएगा, सेवन का C is the right answer, seven का सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं एट में। एट में का तो क्वेश्चन नंबर एट को हम लोग देख लेते हैं। एट में कह रहा है कि सुकरात ये said virtue is its own reward, यानी कि ये डायरेक्ट में दिया हुआ है तो डायरेक्ट को हमको किसमें बदल लेना है, इनडायरेक्ट में बदल लेना है। डायरेक्ट को किसमें बदल लेना है जी, इनडायरेक्ट स्पीच में बदल लेना है। तो देखिए virtue is its own rewards, यानी कि जो गुण होता है ना विशेषता, उसका अपना पारितोषिक होता है, यानी कि ये सही बात है, यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो जब भी यूनिवर्सल ट्रूथ रहता है डायरेक्ट में तो इनडायरेक्ट में कोई बदलाव नहीं होता है, जैसे का तैसे रह जाता है। तो हम देखने वाले हैं ऑप्शन से सुकरात सेड, तो सुकरात सेड हम लोग देखेंगे तो सुकरात सेड पहले वाले ऑप्शन में है, उसके बाद में इन्वर्टेड कोमा के बदले दैट, उसके बाद वर्चू हैड दिया हुआ है, तो हैड तो होगा नहीं क्योंकि ऊपर वाले में कहीं से भी हैज़ हैव नहीं है कि हैड में बदलेगा। आगे देखते हैं यहाँ पे सुकरात से, यानी कि ये था पास्ट में, यहाँ पे दे दिया है प्रेजेंट में, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा। तो आगे देखते हैं ऑप्शन नंबर सी में सुकरात या said that virtue is its own reward, तो ऑप्शन नंबर सी, एट का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर, एट का option C is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में। क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है he asked me whether I had finish reading the magazine. Yes, best option आपको चुन लेना है, यानी कि ये भी दिया हुआ है, ये इनडायरेक्ट में आपको डायरेक्ट स्पीच चुन लेना है। आपको किस क्या चुनना है, डायरेक्ट चुन लेना है। तो डायरेक्ट चुनने के लिए आपको देखिए क्या करना पड़ेगा। सबसे बड़ी चीज़ है कि ही आस्क्ड मी वेदर लगा हुआ है, तो इफ़ चाहे इफ़ चाहे वेदर रहे, इफ़ चाहे वेदर जब भी लगा रहता है तो क्या होता है जी, यस नो क्वेश्चन होता है। क्या होता है, यस नो क्वेश्चन होता है। तो आगे हम लोग देख लेते हैं इसमें, तो ही सेड टू मी, देखिए ऑप्शन में किधर है, ही सेड टू मी, तो एक ही ऑप्शन में है, यहाँ पर एक ही पास्ट का ऑप्शन है, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में देख लीजिए, you will get use to dash early morning walks. तो यूज टू है तो टू के तुरंत बाद वर्ब वन लगता है, टू के तुरंत बाद वर्ब वन लगता है, टू के तुरंत बाद वर्ब वन लगता है, तो ऑप्शन आपको समझ में आ गया होगा, टू टेक हो जाएगा। यस, टू टेक यहाँ पे यानी कि टेक राइट आंसर इसका हो जाएगा। टेन का option number A is the right answer. चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। यस, क्वेश्चन नंबर इलेवन को डिस्कस कर लेते हैं। आई यूज्ड, यस यूज के बाद में टू लगेगा, तो यूज टू, और जब यूज्ड के बाद में आप टू लगा दीजिएगा तो ये वर्ब वन खोजेगा। तो देखिए टू वर्ब वन किसमें है, टू प्लस वर्ब वन इसी में है, इसलिए एलेवन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, C is the right answer. चलिए ट्वेल्व में हम लोग आ जाते हैं। Have you heard her dash a joke. देखिए हैव यू हियर, यस, क्या आपने सुना है, have you heard her, yes, to tell a joke, यानी कि उसे एक जोक कहते हुए आपने सुना है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ट्वेल्व का A is the right answer. चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे देख लेते हैं थर्टीन में। आगे कौन सा है जी, थर्टीन, यानी क्वेश्चन नंबर थर्टीन में देख लेते हैं। यहाँ पर आपको क्या करना है, प्रीपोजिशन चुनने को कह रहा है। Dash his surprise the door was open, यानी कि डोर खुला हुआ था, यानी कि उसे सरप्राइज करने के लिए, तो क्या हो जाएगा, यस, टू हो जाएगा इसका राइट आंसर। सरप्राइज टू जैसे लगता है, उसी तरह थर्टीन का क्या हो जाएगा, ए राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फोर्टीन में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में द कैट जम्प्ड, जम्प्ड जब भी आता है तो इन टू लगता है, तो यहाँ पे ऑन टू, यानी कि ऑप्शन नंबर बी फोर्टीन का बी राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि चेयर पर इसीलिए ऑन टू दे दिया है। यस, चलिए तो फोर्टीन का सी नहीं होगा बल्कि बी राइट आंसर हो जाएगा। फोर्टीन का बी राइट आंसर, फोर्टीन का क्या हो जाएगा जी, बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं फिफ्टीन में। फिफ्टीन में कहा जा रहा है कि it is paint, it is a painting dash a famous writer. Yes, it is painting by a famous writer, क्या हो जाएगा इसका, ए नंबर फिफ्टीन का ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे सिक्सटीन में चूज द करेक्ट सेंटेंस, यानी कि चार सेंटेंस दिया हुआ है जिसमें से तीन गलत होगा एक सही होगा, उसको आपको चुन लेना है। तो आपको देखना है कि इसमें सही कौन है। He gave me many advices, option B में दिया ही गेव एडवाइसेज मेनी, तो ये तो उल्टा सीधा लिखा हुआ है। He gave many advices, he gave me many pieces of advices, तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, yes option number D is the right answer, option number D हो जाएगा। सिक्सटीन का D is the right answer. आगे हम लोग बढ़ते हैं सेवनटीन में। सेवनटीन में कह रहा है कि choose the correct, yes choose the correct sentence, यानी करेक्ट सेंटेंस चुनने के लिए बोला जा रहा है। यस, इसमें भी यानी कि तीन सेंटेंस गलत होगा और एक सही होगा, सही को आपको चुन लेना है। There are fewer students in the class today, तो ये तो फ्यूअर स्टूडेंट होता ही नहीं, गलत है। There are less students in the, in the class today. चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं। आगे ऑप्शन सी में there are heavy students, there are much student, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यानी कि सेवनटीन का क्या हो जाएगा जी, बी राइट हो जाएगा। चलिए आगे आते हैं हम लोग एटीन में, अट्ठारह नंबर क्वेश्चन में। एटीन में देखिएगा यहाँ पे चूज द करेक्ट सेंटेंस, इसमें भी करेक्ट सेंटेंस देता है, यानी कि दो तीन क्वेश्चंस आपको करेक्ट सेंटेंस से रहेंगे और स्पेलिंग टेस्ट से जरूर रहेंगे। कह रहा है इसमें he came here by foot, he came here on foot, तो देखिए ऑन फुट हमेशा होता है, तो ऑन फुट, तो इसका क्या हो जाएगा जी, नाइनटीन का हो जाएगा, नाइनटीन का यस बी नंबर राइट हो जाएगा, नाइनटीन का B is the right answer, B आपका राइट आंसर हो जाएगा। और एटीन का माफ़ कीजिएगा ये एटीन नंबर क्वेश्चन था, तो एटीन का क्या हो जाएगा जी, बी हो जाएगा, एटीन का B is the right answer. आगे बढ़ते हैं हम लोग नाइनटीन में। नाइनटीन में लिखा हुआ है I am tired of just, यानी कि यहाँ पे डॉट डॉट दिया हुआ है, तो इसमें आपको भर लेना है I am tired of, तो इसके बाद वर्ब फोर आएगा तो क्या हो जाएगा वेटिंग, तो वेटिंग यानी कि नाइनटीन का A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। I don't feel like dash it, I don't feel like yes to do it. Like देखिए लाइक यहाँ पर तो लाइक के साथ तो टू आता है, लाइक के साथ क्या आता है भाई, टू आता है, लाइक के साथ टू आता है। और लाइक और डू दो आएगा तो बीच में क्या आ जाएगा, जैसे want to, like to do, तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ट्वेंटी का राइट आंसर आपको क्या है, ट्वेंटी का राइट आंसर हो जाएगा option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी वन में। ट्वेंटी वन में कह रहा है she liked dash many questions at the press conference, यानी कि शी लाइक्ड, अब यहाँ पे टू आस्क नहीं है तो देखने वाली बात है कि शी लाइक्ड, uh, बीइंग आस्क्ड, उसके बाद में लाइक आस्क तो ये भी नहीं होगा, शी लाइक्ड ऑफ आस्किंग। अब यहाँ पे थोड़ी सी कंफ्यूजन आपको हो जाएगी कि भाई कौन सा सूटेबल आंसर इसका होगा, तो ज़रूर एक बार में नहीं दो बार पढ़िएगा तो आसानी के साथ देखिए आंसर इसका इसी में, she liked dash many question at the conference. Conference बोलते हैं कोई भी समारोह मीटिंग जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं। She liked ask, yes she liked, uh, ask many questions, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी के साथ हम लोग चले जाएँगे। यस, तो option number D is the right answer. आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी टू में। ट्वेंटी टू में देखिएगा यहाँ पर लिख रहा है कि आई, यस आई वुड, यहाँ पे पढ़िएगा I would like dash to move, थोड़ा सा मैं नीचे कर दे रहा हूँ इसको। यस आई वुड, यहाँ पर क्या है would, W O U L D, I would, I would dash to, uh, movie this afternoon, यानी कि इस दोपहर के बाद हम, uh, क्या देखने, uh, देखना पसंद करेंगे, तो लाइक टू, लाइक के साथ टू आता है, would like to, I would like to go मैं जानना चाहूँगा, I would like to know मैं जानना चाहूँगा, तो इस तरीके से तो टू गो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ट्वेंटी टू का क्या हो जाएगा, ए नंबर राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी थ्री में। ट्वेंटी थ्री में आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है इट्स थर्सडे टुडे, यानी कि आज थर्सडे है, टुमारो इट या विल बी फ्राइडे, क्या हो जाएगा विल बी फ्राइडे। तो ये ऑप्शन नंबर बी ट्वेंटी थ्री का बी राइट हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री का बी राइट हो जाएगा। ट्वेंटी फोर में हम लोग आते हैं, a person who rarely speaks the truth is a dash, यानी कि वैसा आदमी जो मुश्किल से कभी सत्य बोलता है उसको क्या कहा जाता है। अनेक शब्दों के बदले एक शब्द, यानी कि one word constitution, one word substitution ये है, क्या कहेंगे इसको, सब्सटीट्यूशन, सब्सटी यस सब्सटीट्यूशन है, यानी कि अनेक शब्दों के बदले एक शब्द है। तो लायर मतलब झूठा, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर का हो जाएगा सी, ट्वेंटी फोर का सी हो जाएगा। चलिए आगे हम लोग ट्वेंटी फाइव में देख लेते हैं। ट्वेंटी फाइव में करा I don't think Rajesh is dash to lift his box, यानी कि मैं नहीं सोचता हूँ, तो क्या होगा, कोई उसके लिए पर्याप्त ताकत चाहिए ना, तो स्ट्रॉन्ग एनफ हो जाएगा इसका राइट आंसर, क्योंकि एनफ स्ट्रॉन्ग नहीं होता, एडजेक्टिव के बाद एनफ का यूज़ किया जाता है। तो ट्वेंटी फाइव का C is the right answer. चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं ट्वेंटी सिक्स में।
ट्वेंटी सिक्स में देखिए find the correctly spelling test में से तीन चार क्वेश्चन और साथ ही साथ सेंटेंस पैटर्न से आपको तीन चार क्वेश्चंस रहेंगे। तो इसका राइट आपको स्पेलिंग देख लेना है। तो लाइवलीहुड ऑप्शन ए के साथ जाएंगे हम लोग। छब्बीस का ए नंबर राइट स्पेलिंग है। लाइवलीहुड का मतलब होता है जीविकोपार्जन, जीवन यापन। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं ट्वेंटी सेवन में। ट्वेंटी सेवन में भी वही कह रहा है सही स्पेलिंग, चार स्पेलिंग दिया है, इसमें से एक सही है, सही को चुन लेना है। तो साइकोलॉजिकल यानी कि ट्वेंटी सेवन का सी राइट है, साइकोलॉजिकल ऐसे ही लिखा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी एट में। ट्वेंटी एट में कह रहा है कि Juhi dash a blue skirt today, yes, तो जूही वेयर्स तो होगा नहीं, वेयर होगा नहीं, वेयरिंग होगा नहीं, तो डी नंबर ऑप्शन इसका छट जाएगा। ट्वेंटी एट का डी हो जाएगा, ट्वेंटी एट का राइट आंसर डी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी नाइन का, the phone dash can you answer it please, यानी कि फ़ोन बज रहा है, क्या तुम इसका जवाब दे सकते हो, तो क्या हो जाएगा, is ringing हो जाएगा इसका राइट आंसर। ट्वेंटी नाइन का हो जाएगा डी, ट्वेंटी नाइन का D is the right answer. आते हैं थर्टी में। थर्टी में कह रहा है I am dash prepared, I am dash prepared, तो कितना तैयार रहते हैं, तो फुली प्रिपेयर्ड, तो क्या हो जाएगा थर्टी का बी नंबर राइट हो जाएगा, थर्टी का बी हो जाएगा। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं थर्टी वन, यानी कि बुक से अब क्वेश्चन लिया गया है, टेक्स्ट बुक जो आपके लिए ट्वेल्थ क्लास के लिए रेनबो टू, रेनबो टू जो बुक है उसमें से ये है। तो यहाँ पर हम लोग पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, the sentence civilization is that mode of conduct which point out to man the path of duty is from. अब देखिए सिविलाइजेशन का जिक्र किसमें है भाई, तो इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर जो कि महात्मा गांधी ने लिखा है, इसलिए थर्टी वन का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। थर्टी वन का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। आगे देख लेते हैं थर्टी टू वाले क्वेश्चन को, कह रहा है कि Bharat is my home has been written by, यानी कि Bharat is my home is written by, तो किसका हो जाएगा Bharat is my home, Zakir Hussain का नाम आपने सुना होगा, यस जाकिर हुसैन साहब। तो ऑप्शन में option number D is the right answer, यानी कि थर्टी टू का क्या हो जाएगा राइट आंसर, थर्टी टू का हो जाएगा डी, थर्टी टू का डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Yes, Dorothy L Sayers is a dash, Dorothy L Sayers क्या थे, तो ये एक एसेइस्ट थे, क्या थे, एसेइस्ट थे। तो इसका थर्टी थ्री का सी राइट आंसर हो जाएगा, थर्टी थ्री का C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, Shiga Naoya is a dash या शॉर्ट स्टोरी राइटर, तो जापानीज थे। द आर्टिस्ट शिगा नोया के द्वारा लिखा गया है, तो थर्टी फोर का आसानी के साथ ए आंसर हो जाएगा। वहीं शिगा नोया जो आर्टिस्ट लिखे हैं जिसमें क्या रहता है, या सीबीई रहता है, और उसमें ये जो गोवार्ड रहता है ना, गोवार्ड वो कलेक्ट करता है, उसी का दिया हुआ है। थर्टी फाइव में आ जाओ भाई, थर्टी फाइव में कह रहा है कि Benji Parents had rented their land to a man named, यानी कि बेंजी के जो माता पिता थे उन्होंने <clears throat> या रेंट पर ज़मीन लिया था। उस आदमी का क्या नाम था जी? उसका नाम था सैंडर्स। तो थर्टी फाइव का क्या आंसर हो जाएगा? A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं थर्टी सिक्स में। थर्टी सिक्स में कह रहा है कि Pearl S Buck taught in dash university. Pearl S Buck जिन्होंने इंडिया थ्रू ट्रेवलर आइज लिखा है, तो पर्ल एस बक ने इस चैप्टर को लिखा है। तो पर्ल एस बक का जन्म हुआ था अमेरिका में। Yes, she was American by birth, यानी कि जन्म जब पूछेगा तो आपको करना है अमेरिका, अमेरिका करना है। और जब पूछेगा कि पढ़ाई लिखाई के बारे में तो क्या मारना है आपको? चाइनीज यूनिवर्सिटी में मारना है। आपको क्या मारना है? चाइनीज यूनिवर्सिटी। तो थर्टी सिक्स का A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। थर्टी सेवन में कह रहा है या Anton Chekhov begins his literary career by writing, यानी कि एंटोन चेखव जो कि अ मैरिज प्रपोजल इन्होंने लिखा है, अ मैरिज प्रपोजल जो इन्होंने लिखा है, यस अ मैरिज प्रपोजल इन्होंने लिखा है, तो ये भाई अपना कैरियर किस रूप में शुरू किए थे? तो ऑप्शन देख लेते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है शॉर्ट स्टोरीज, उसके बाद में पोएम्स, ड्रामाज या कॉमिक स्केच। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे शॉर्ट स्टोरीज हो जाएगा। तो थर्टी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा ए। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं थर्टी एट में, यहाँ पे देख लेते हैं। The line oh how feeble is man's power, यानी कि कितनी या छिन्न होती है, कमज़ोर होती है मानव की शक्ति, यानी कि आदमी की शक्ति, इसके बारे में। तो किसमें है ये? Sweetest love I do not go में है, जिसके पोएट कौन है? या जॉन डने है, जॉन डने है, जिन्होंने लिखा है कि मैं इसलिए दूर नहीं जा रहा हूँ कि अपने प्रेमिका से उब गया हूँ, बल्कि मैं वो यानी कि वो मृत्यु का बहाना करके दूर दूर घूम रहे थे, क्योंकि उनको पता था कि एक न एक दिन हम लोग मर जाएंगे, तो अकेला हम कैसे जी पाएंगे, इसलिए अभी से वो आदत बना रहे थे। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की तरफ। लिप्स ऑफ ग्रास, बिल्कुल रसगुल्ला क्वेश्चन है। लिप्स ऑफ या लिप्स ऑफ ग्रास किसने लिखा है? तो वाल्ट विटमैन के द्वारा लिखा गया है। वाल्ट विटमैन जिन्होंने क्या लिखा है? सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ लिखा है आपके किताब में रेनबो टू में। तो इसका थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं हम लोग फोर्टी नंबर क्वेश्चन पे। फोर्टी यहाँ पे देख पा रहे होंगे, लिखा है whispering neighbours left and right, यानी कि whispering neighbours left and right, कहने का मतलब विस्परिंग नेबर्स का मतलब यहाँ पर विस्परिंग ने विस्परिंग नेबर्स का मतलब यहाँ पर ये हो गया, जैसे किसको बोलते हैं हम लोग, यमराज को बोलते हैं। तो यहाँ पे किसमें जिक्र है? Now the leaves are falling fast, पत्ते तेजी से गिर रहे थे, यानी कि आदमी तेजी से मर रहे थे, इसी में जिक्र है। तो फोर्टी का क्या हो जाएगा जी? फोर्टी का बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फोर्टी वन में। फोर्टी वन में देखिएगा लामिया एंड हाइपेरियन किसने लिख, किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये है जॉन कीट्स के द्वारा लिखा गया है। तो फोर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे हम लोग बढ़ते हैं फोर्टी टू में। फोर्टी टू में कह रहा है मैकाविटीज Macavity the cat is full of deceit, यानी कि क्या था वो? डिसीट था, काफ़ी ज़्यादा यानी कि धोखेबाजी करती थी, चीटिंग करती थी। यस, तो इसका क्या हो जाएगा जी? 42 का यस, 42 का बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग 43 में, स्नेक्स वर सीन एमंग, यानी कि सांप देखा गया था कहाँ? Among dash in my grandmother's house, यानी किसके बीच देखा गया था? तो किताबों के बीच। तो 43 का सी हो जाएगा। माई ग्रैंड मदर्स हाउस जो कि कमला दास के द्वारा लिखा गया है, तो घर जब यस घर के बारे में लिखती हैं अपने पुराने घर जहाँ पे दादी के साथ रहती थी, तो वहाँ किताबों के बीच क्या देखा जाता था? ये सांप देखा जाता था। चलिए आगे बढ़ते हैं 44 में, the line here lies a most beautiful lady. जब भी लेडी का जिक्र हो आपके एग्जामिनेशन में, ब्यूटीफुल लेडी यानी कि सुंदर औरत का, तो आप समझ जाना कि एन एपिताफ का वो लाइन लिया गया है। एन एपिताफ जो कि वाल्टर डिला मेयर के द्वारा लिखा गया है। तो 44 का आंसर भाई क्या हो जाएगा? 44 का आंसर हो जाएगा डी नंबर। आगे बढ़ते हैं 45 में। 45 में the development of dash was helped by the introduction of the printing press technology, यानी कि किसका डेवलपमेंट हुआ जी? मिडिल इंग्लिश का। यस, प्रिंटिंग प्रेस का ये है, प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किस में हुआ? मिडिल इंग्लिश में हुआ है। तो 45 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी राइट आंसर हो जाएगा। 46 में बढ़ते हैं, कह रहा है कि अनटचेबल और कुली किसके द्वारा लिखा गया है? तो अनटचेबल और कुली मुल्क राज आनंद, किसके द्वारा? मुल्क राज आनंद, जिसको एम आर आनंद भी कहते हैं। तो देखिए ऑप्शन में यहाँ पे एम आर आनंद है, तो 46 का क्या हो जाएगा भाई? 46 का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, सी नंबर। आगे बढ़ते हैं हम लोग 47 में, Hamlet and Othello are written by dash. Hamlet और ओथेलो किसके द्वारा लिखा गया? विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया। King Lear, Julius Caesar, Hamlet, Othello सब किसके द्वारा लिखा गया? विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है। तो 47 का बी नंबर राइट हो जाएगा। 47 का B is the right answer. 48 में आते हैं, dash will be one common language for use, यानी कि वन कॉमन लैंग्वेज यूज के लिए क्या है? तो ग्लोबल इंग्लिश जो है ना, ग्लोबल स्टैंडर्ड इंग्लिश, तो 48 का ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं 49 में, the word drama comes from a dash word. Repeated question है, पूरा वी वी आई नोट कर लो इसको। ड्रामा वर्ड किससे लिया गया है? तो ग्रीक वर्ड से। तो 49 का D, yes option number D is the right answer, 49 का डी हो जाएगा। चलिए 50 last question, the romantic revival is associated with dash, यानी कि रोमांटिक रिवाइवल किससे संबंधित है जी? तो बहुत ही आसान है, विलियम वर्ड्सवर्थ। यस, रोमांटिक या फादर ऑफ रोमांटिक अगर पोएम आए तो आपको मारना है John Keats. Father of romantic अगर पोएम अगर दिया है तो फिर जॉन, यस जॉन कीट्स आपको मारना है यह रोमांटिक पोएट के लिए। अगर आपको दिया है रोमांटिक रिवाइवल तो विलियम वर्ड्सवर्थ, अगर दिया है मेटाफिजिकल पोएट्री यानी कि फादर ऑफ मेटाफिजिकल पोएट्री तो आपको मारना है यस, आपको क्या मारना है? जॉन डन मारना है। तो इस बात का ख्याल रखें, इसलिए फिफ्टी का B is the right answer. चलिए, कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, और चैनल पे नए विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।